तो हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग? स्वागत है आज के इस revision और Mind Map सेशन के अंदर। आज हम चैप्टर नंबर फोर देखेंगे, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, इसका revision भी देखेंगे और Mind Map भी। ये जो Mind Map के नोट्स है, कंप्लीट पंद्रह चैप्टर की पीडीएफ बनाई है। पीडीएफ में टोटल सिक्सटी पेजेस है। तो इसकी अगर आप जेरॉक्स निकालोगे तो तीस पेजेस दोनों साइड से आपकी जेरॉक्स बन जाएगी। ये तीस पेजेस मतलब आपकी कंप्लीट biology एकदम शॉर्ट मैप में, और वो आप उससे रिवाइज भी कर सकते हो, ठीक है। यस सर, तो ये Mind Map आपको Biostudy App के फ्री सेक्शन में मिल जाएगा। अब चैप्टर नंबर फोर की बात करते हैं, इसमें थोड़ा शॉर्टली revision देखते हैं, दस मिनट के अंदर शॉर्टली इसकी revision हम लेने वाले हैं आज की इस Video में। चलो, चैप्टर फोर जो है उसका नाम है मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस। इसमें टोटल दस टॉपिक दिए गए हैं। अब इसमें क्विक अगर रिवाइव करें, ठीक है, रिव्यू करें, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहले तीन एक्सपेरिमेंट आपको है। ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट पहला एक्सपेरिमेंट है जो प्रूफ करता है कि डीएनए is genetic material, ठीक है, यस सर। तो उन्होंने क्या किया था, तो एस स्ट्रेन और आर स्ट्रेन उन्होंने बनाए थे, ठीक है। तो एस स्ट्रेन आर स्ट्रेन में क्या था, तो स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया नाम का बैक्टीरिया था जिससे निमोनिया होता था। तो आर स्ट्रेन जो था वो माइस को हेल्थी था, मतलब उससे कोई नुकसान नहीं होता था, एस स्ट्रेन से नुकसान होता था। जब हीट किल्ड एस स्ट्रेन दिया, एस स्ट्रेन में बैक्टीरिया थे लेकिन हीट किल्ड किया तो बैक्टीरिया मर गए, तो वो सेफ था। और जब आर स्ट्रेन मतलब जो सेफ वाला और हीट के लिए स्ट्रेन सेफ वाला दोनों सेफ थे, वो मिक्स किया, लेकिन माउस जो है वो क्या हो गया, उसकी डेथ हो गई। तब वहाँ पे समझ में आ गया कुछ तो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है। ये कहलाता है आपका ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट। उसके बाद एवेरी मैकार्टी एंड मैक्लोड एक्सपेरिमेंट है, जिसमें आपको एक्सपेरिमेंटल सेटअप इन्होंने बताया कि चलो जो लास्ट में हीट के लिए स्ट्रेन था और आर स्ट्रेन था उसके अंदर केमिकल कंपोजिशन की बात करते तो उसमें क्या क्या था, तो पता चल जाएगा कि किसने ट्रांसफॉर्मेशन किया है। तो अलग अलग इन्होंने एंजाइम्स यूज़ किए, दो एंजाइम्स थे, प्रोटीनेस, प्रोटीन ओके, प्रोटीन को खाने वाले एंजाइम और आरएनए को खाने वाले एंजाइम, डीएनए को, डीएनएस, डीएनए को खाने वाले एंजाइम, ओके, आरएनएस, डीएनएस, ये चीज़ ध्यान में रखनी है। तो जब उन्होंने डीएनएस डाला तो डीएनए किल हो गया, तो तब वहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुआ था। जब उन्होंने प्रोटीनेस डाला, प्रोटीन को डिस्ट्रॉय करने वाला एंजाइम, तब वहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन हुआ। मतलब इन्होंने क्या किया कि हीट के लिए स्ट्रेन, ये वाला पहला जो था हीट के लिए स्ट्रेन और आपका स्मूथ या सॉरी आर स्ट्रेन, ये दोनों के अंदर केमिकल कंपोजिशन चेकअप किया कि कौन कौन अंदर था, तो किसके वजह से ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, तो पता चल गया कि डीएनए ही था। लेकिन लास्ट में और थर्ड बार जो है वो एक्सपेरिमेंट हुआ, हर्शी चेज एक्सपेरिमेंट, जिन्होंने जो है वो आइसोटोप्स का इस्तेमाल किया, रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स, और बाद में इन्होंने बैक्टीरियोफेजेस भी यूज़ किया। जब वायरस बैक्टीरिया के ऊपर अटैक करते हैं और जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाते हैं उसको बोला जाता है बैक्टीरियोफेज। तो वहाँ पे फिर हंड्रेड परसेंट प्रूफ हो गया कि डीएनए ही क्या है, जेनेटिक मटेरियल है। चलो आगे, पैकेजिंग ऑफ यूकैरियोट्स। जो डीएनए पैकेजिंग है वो प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में डीएनए पैकेजिंग कैसी होती है वो पॉइंट आपको दिया गया है। इसमें हिस्टोन्स होते हैं और न्यूक्लियोसोम स्ट्रक्चर बनता है। हिस्टोन्स क्या है? तो ये प्रोटीन्स है, पॉजिटिवली चार्ज रिच प्रोटीन्स। इसमें कितने प्रोटीन्स होते हैं देखो, H two A, H two B, H three, H four, ये चार प्रोटीन होते हैं और हर प्रोटीन दो बार होता है, तो टोटल कितने बन गए? आठ। ठीक है, यस सर। तो यहाँ पे न्यूक्लियोसोम का स्ट्रक्चर मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ। <clears throat> यहाँ पे न्यूक्लियोसोम में टोटल कितने होते हैं? तो आठ होते हैं। ये हुए चार, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ओके, उसके ऊपर क्या होता है? तो डीएनए का कोर होता है ऐसा, डीएनए, ये डीएनए का कोर होता है और उसके अंदर एक जो है वो होता है लिंकर डीएनए, ठीक है, इसको जोड़ने वाला यहाँ पे लिंकर डीएनए। तो ये स्ट्रक्चर है आपके न्यूक्लियोसोम का। ऐसे न्यूक्लियोसोम जोड़ जोड़ के क्या होता है तो डीएनए के पैकेजिंग होती है, डीएनए पैकेजिंग से बाद में लास्टली क्रोमोसोम बनता है। चलो अब एक्सपेरिमेंटल जो है वो कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं आपके इसके बारे में, किसके, DNA is a genetic material तो हो गया, लेकिन ये डीएनए का जो रेप्लिकेशन है वो सेमी कंजर्वेटिव है, मतलब हाफ पार्ट जो है वो कंजर्व हो जाता है, वो बचाया जाता है। ये इसका एक्सपेरिमेंट देखो। अब इसके अंदर उन्होंने नाइट्रोजन, हेवी नाइट्रोजन का इस्तेमाल किया था और अलग-अलग बैंड्स जो मिले थे वो बैंड्स की मदद से ये पता चला था कि आधा पार्ट जो है वो इस प्रोसेस में कंजर्व किया जाता है। ठीक है, मेजलसन एंड स्टैली इन्होंने ये एक्सपेरिमेंट दिया था। चलो बाद में डीएनए रेप्लिकेशन के अंदर अलग-अलग एंजाइम्स इन्वॉल्व होते हैं वो देख लेते हैं। अब एंजाइम्स की बात करें तो हेलिकेज एंजाइम है, ठीक है, so it is the DNA unwinding protein. इनका फंक्शन आप देख सकते हो, डीएनए को अनवाइंड करने का, खोलने का काम करता है। एसएसबीपी होता है जो डीएनए को बांध के रखने का काम करता है, सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन, ठीक है। उसके बाद आरएनए पॉलीमरेज होता है जो पॉलीमराइजेशन प्रोसेस को स्पीड अप देता है। आरएनएज होता है आरएनए को रिमूव करने वाला, ओके। डीएनए लिगेज होता है ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स को जोड़ने वाला, और गायरेज होता है जो डीएनए अनवाइंडिंग को क्या करता है, जो स्ट्रेस आता है उसको रिलीफ करता है। मतलब क्या, जब कोई चीज़ आपस में बंधी हुई होती है तो कुछ समय के बाद वैसा ही उसको शेप आ जाता है, मतलब उसमें क्या है वो, वो टॉर्क है, वो टॉर्जनल स्ट्रेन है, तो वो रिमूव करने का काम गायरेज होता है, गायरेज करता है डीएनए के स्टैंड का, क्योंकि वो सेपरेट थे ना, मतलब सेपरेट नहीं कॉइल थे ना, तो इसके लिए उनके बारे में उनका शेप वैसा बन गया, तो उस स्ट्रेस को रिमूव करने का काम करता है गायरेज, ठीक है। चलो आगे अगर बात करें तो आपका ट्रांसक्रिप्शन आता है। ये ट्रांसक्रिप्शन में आरएनए पॉलीमरेज इन यूकैरियोट्स, तो डीएनए में रेप्लिकेशन वो सारी चीज़ें हमने देख ली। अब प्रोटीन सिंथेसिस समझते हैं। प्रोटीन सिंथेसिस में पहली स्टेप होती है ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है, और दूसरी प्रोसेस होती है ट्रांसलेशन। ये आप देख सकते हो, ये दूसरी प्रोसेस है ट्रांसलेशन। ट्रांसक्रिप्शन की अगर हम बात करें तो ट्रांसक्रिप्शन में जो है वो आरएनए पॉलीमरेज इन यूकैरियोट्स, इसमें ट्रांसक्रिप्शन जो है वो तीन स्टेप से होता है, एक इनिशिएशन, इलोंगेशन एंड टर्मिनेशन।
ओके, अब जब इनिशिएशन मतलब शुरुआत होती है, डीएनए के स्टैंड का इस्तेमाल करके वहाँ पे क्या करता है, जेनेटिक इन्फॉर्मेशन हम कैरी करते हैं और उससे क्या बनाते हैं, डीएनए से एमआरएनए बनाते हैं। तो जो एमआरएनए बना होता है वो प्योर नहीं होता, उसकी प्रोसेसिंग करनी पड़ती है। तो प्रोसेसिंग करने से पहले वो होता है H N R N A, H N R N A से फिर ये प्रोसेसिंग करने के बाद वो एम आर एन ए बनता है। तो प्रोसेसिंग के लिए तीन स्टेप होते हैं, कैपिंग, स्प्लिसिंग एंड टेलिंग। बाद में देखो प्रोसेसिंग करने के बाद वो एम आर एन ए बन गया। अब वो एम आर एन ए जाता है आपका ट्रांसलेशन के अंदर और उस एम आर एन ए से बाद में क्या बनते हैं, प्रोटीन्स बनते हैं। ठीक है, प्रोटीन्स मतलब पॉलीपेप्टाइड चेन, अमाइनो एसिड की चेन। तो इसमें भी इनिशिएशन, इलोंगेशन और टर्मिनेशन तीन, तीन स्टेप में ये प्रोसेस होती है। ठीक है, हाँ सर। उसके बाद है आपका लैक ओपेरॉन कंसेप्ट। ये देखो लैक ओपेरॉन, जिसमें जिसको बोला जाता है लैक ओपेरॉन मतलब क्या, group of gene, cluster of genes, इसको बोला जाता है लैक ओपेरॉन। अब इसमें अलग अलग साइट्स होते हैं, promoter, regulator, operator and structural genes. Structural gene में तीन होते हैं, Z Y A. Z beta galactoside, ये परमीज एंजाइम बनाता है, और ए जो है वो ट्रांसएसिटिलेज बनाता है। अब लास्ट में इसी चैप्टर के अंदर एक लास्ट पॉइंट है आपको डीएनए फिंगरप्रिंट का। डीएनए का फिंगरप्रिंट बना के हम क्या कर सकते हैं, तो अपराधी को पकड़ सकते हैं। फॉरेंसिक के अंदर, पेरेंट आइडेंटिटी के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले तो हम डीएनए को लिया जाता है, ब्लड से, सीमन से, हेयर रूट से या फिर टिश्यू से ले सकते हैं। उस डीएनए को मल्टीप्लाई किया जाता है, उसको बोला जाता है डीएनए एम्प्लीफिकेशन। पीसीआर का इस्तेमाल करके हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं। उसके बाद रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का इस्तेमाल करके अलग अलग कट हम बनाते हैं उस डीएनए में अलग अलग लेंथ के। उसके बाद इलेक्ट्रोफोरेसिस चार्ज अप्लाई करते हैं, तो जो आपका डीएनए के छोटे छोटे कट होते हैं, पार्ट्स होते हैं, वो मूव करते हैं। मूव जब करते हो तो वो वहाँ पे एक मेम्ब्रेन के ऊपर डाला जाता है, जिसको ब्लॉटिंग कहा जाता है, southern blotting. Nylon membrane and nitrocellulose paper पे उसको डाला जाता है। उसके ऊपर डीएनए प्रोब ऐड किया जाता है। डीएनए प्रोब ऐड करने के बाद रेडियो एक्टिव इस्तेमाल करके वहाँ पे उसका हैब्रिडाइजेशन, दोनों का मिक्सिंग किया जाता है और लास्टली उसका फोटो निकाला जाता है। उसके बाद आपके पास वो रिजल्ट निकल के आता है अबाउट द डीएनए फिंगरप्रिंट। ठीक है, और उसके इस्तेमाल से हम जो है वो जिसके ऊपर हमें शक है उसके डीएनए फिंगरप्रिंट से मैच करके देख सकते हैं, या फिर पेरेंट और हमारा जो है वो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में थोड़ी कॉमन चीज़ें होती है तो वो भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन किसका सही बच्चा है। ठीक है, यस सर। तो ये आपका चैप्टर नंबर थ्री में ये सारी चीज़ें हैं। आई होप आपको समझ में आई होगी इस चैप्टर नंबर थ्री में आपको क्या क्या दिखने को है दिया गया है। ठीक है, नॉट चैप्टर नंबर थ्री, ये चैप्टर नंबर फोर है sir, molecular basis of inheritance. तो ये हमने यहाँ पे शॉर्टली रिवाइज किया। इसके शॉर्ट नोट्स आपको Biostudy App पे मिल जाएंगे, फ्री सेक्शन मटेरियल से आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। चलिए इसी के साथ ही साथ मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.